वेलकम, नमस्कार दोस्तों, मैं Technical Bunty एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका मेरे चैनल Technical Bunty में। दोस्तों, आज जिस टॉपिक को लेकर मैं वीडियो बनाने जा रहा हूं वो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। जी हाँ दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ WinRar software के बारे में। जी हाँ, ये सॉफ्टवेयर जो है वो एक आपके कंप्यूटर में वॉलेट की तरह काम करता है। आप अपनी जितनी भी फाइल्स हैं उन्हें आप एक प्रॉपर फोल्डर में डाल करके रखते हैं और जब भी किसी वायरस का अटैक होता है तो आपकी जो फाइलें हैं उनका एक्सटेंशन उड़ जाता है या फिर उनके सॉफ्टवेयर की जो मेन फाइल्स हैं वो उड़ जाती है, जिस वजह से आपको काफ़ी परेशानियों का सामना उठाना पड़ता है। परंतु आज मैं आपको इस सॉफ्टवेयर के बारे में बताने जा रहा हूँ, जिससे आपको बेनिफिट ये होगा कि आप अपनी जितनी भी फोल्डर में ओपन फाइल्स हैं या सेटअप हैं उनको आप इस वॉलेट में डाल करके सेव रख सकते हैं। उससे आपको बेनिफिट ये होगा कि आपका जो जो सॉफ्टवेयर है या आपकी जो भी फाइल्स हैं, not only software even all the files इसमें सेव करके रखी जा सकती है। उससे फ़ायदा ये होगा कि आपका जो वायरस का अटैक होगा कंप्यूटर पर, उससे आपकी इन फाइल्स या इस वॉलेट पर कोई असर नहीं होगा और आपके जो वॉलेट में जितना भी डाटा है वो बिल्कुल सेव रहेगा। तो मैं इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ कि किस तरीके से इस सॉफ्टवेयर को आप डाउनलोड कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं और किस तरीके से इस सॉफ्टवेयर को आपको यूज लेना है। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं हम इस सॉफ्टवेयर की डाउनलोडिंग की। तो मैं आपको बता दूं कि मैंने अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस सॉफ्टवेयर का जो लिंक है वो दे रखा है, तो आप उस लिंक पर डायरेक्ट सिंगल जब क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली ये जो सॉफ्टवेयर होगा, मैंने इस सॉफ्टवेयर का जो लिंक है वो अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करें और डायरेक्ट इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं पर भी किसी भी वेबसाइट पर या कहीं घूमने की या विजिट करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो जैसा कि मैंने आपको बताया ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कैसे करना है। डाउनलोड करने के बाद में जब आपका सॉफ्टवेयर होगा वो इस तरीके से आएगा कुछ। मेरा जो ये सॉफ्टवेयर है वो है WinRar 5.90, यानी कि प्रेजेंट में जो लेटेस्ट वर्जन चल रहा है मैं उस सॉफ्टवेयर की बात कर रहा हूँ। इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कैसे करना है उसके लिए आपको इजीली क्या करना है कि आपको सिंगल राइट क्लिक करने के बाद में एक्सट्रैक्ट टू WinRar जो ये फोल्डर है, ये है ऑप्शन, इस पर आपने क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद में देखिए आपका जो फोल्डर है वो इसी नाम से ही आ गया है। इसको कहते हैं एक्सट्रैक्ट करना। अब देखिए इसमें इस नाम से एक और फोल्डर आया है, उसे जब ओपन करेंगे तो हमारे पास में कुछ ऑप्शंस आएंगे। ये जो ऑप्शन है वो हमारे लिए बहुत समझने की ज़रूरत है। पहला ऑप्शन, पहला एक फोल्डर है जिसमें लाइसेंस है, दूसरा और तीसरा जो ऑप्शन है वो दोनों सेटअप हैं, पर ये दोनों 32 बिट और 64 बिट ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए हैं। अगर आपका सिस्टम 32 बिट पर काम करता है तो आपको 32 बिट वाला इंस्टॉल करना है और अगर आपका सिस्टम चौंसठ बिट का है तो आपको चौंसठ बिट वाला इंस्टॉल करना है। मेरा जो कंप्यूटर है उसकी जब मैं प्रॉपर्टी देखता हूँ तो मुझे पता चलता है कि मेरे कंप्यूटर में चौंसठ बिट ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो मैं इसमें चौंसठ बिट वाला इंस्टॉल करूँगा। उसके लिए मुझे क्या करना है कि इस सॉफ्टवेयर पर एप्लीकेशन जो जो इस पर राइट क्लिक करने के बाद में रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर देना है, यस कर देना है और इंस्टॉल पर सिंगल क्लिक करेंगे। हमारा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो चुका है, ओके पर क्लिक कर दीजिए और इसे डन कर दीजिए। देखिए हमारा सॉफ्टवेयर जो है इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको क्या करना है, लाइसेंस वाले फोल्डर में जाएंगे और ये जो फाइल है रजिस्ट्रेशन एंट्रीज है, इसको कॉपी करना है। इसको कॉपी करने के बाद में आपको क्या करना है, आपके अपने कंप्यूटर में लोकल डिस्क जो है सी पार्टीशन उसमें जाना है। उसके बाद में आपका ये जो सॉफ्टवेयर है WinRar वो कहाँ से हुआ है उसमें आपको जाना है और यहाँ देखिए जो प्रोग्राम फाइल्स है इसमें हमें इसे कॉपी करना है, पर मैं आपको पेस्ट करना है। मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरीके से आपको क्या करना है। एक्चुअली हमने जो डाला था सॉफ्टवेयर वो चौंसठ बिट का था, सिक्सटी फोर बिट का, इसलिए हमें प्रोग्राम फाइल्स में जाना है। अगर हमारा सॉफ्टवेयर अगर बत्तीस बिट का होता तो वो हमें प्रोग्राम फाइल्स में डालना था, इसलिए हम प्रोग्राम फाइल्स में जाएंगे। उसके बाद में हमने यहाँ पर जाना है WinRar में। तो देखिए ये सबसे नीचे हमारा जो फोल्डर है थर्ड लास्ट नंबर पर, इसमें जाना है, इसको ओपन करना है और यहाँ पर आपको पेस्ट कर देना है। अगर ये कॉपी ओवरराइट मांगता है तो आपको इसको ओवरराइट कर देना है। देखिए आपकी जो फाइल है वो यहाँ पर आ गई है। इसका मतलब हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो बिल्कुल अब जेन्युइन हो गया है, इसका लाइसेंस इसमें हमने डाल दिया है। अब आपको करना क्या है कि किस तरीके से आपको ये यूज में लेना है वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। उसके लिए आपको क्या करना है कि जैसे मान लीजिए आपके पास ये कुछ फाइलें हैं, मैंने एक फोल्डर में डाल रखी हैं, ये टोटल 44 फाइल्स हैं और जिनका कंप्लीट साइज जो है वो है, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये 44 फाइल्स हैं और ये टोटल 92.5 MB की हैं। अब इनको वॉलेट में डालने के लिए आपको क्या करना है, राइट क्लिक करने के बाद में ऐड टू आर्चीव कर देना है। ये एक नया पैनल खुल गया है WinRar का। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको आर्चीव नेम मांगता है तो आप इसको कोई भी नाम दे सकते हैं। जैसे मैंने इसको नाम देना है 44 PhD corner सेप्स, बस इतना रखने के बाद में मैं इसे ओके कर दूंगा। उससे पहले मुझे ये देखना है कि अगर मुझे और भी कुछ चेंज करना है तो मैं कर सकता हूँ। जैसे मुझे अगर इसमें पासवर्ड लगाना है तो मैं इसमें पासवर्ड लगा सकता हूँ। जैसे मैंने इसमें लगाया 123। आप कंफर्मेशन के लिए एक बार इसमें दोबारा वापस वही पासवर्ड रिपीट करेंगे, उसके बाद में इसे ओके कर देना है और ओके कर दीजिए। देखिए मात्र पाँच सेकंड के अंदर जो आपकी जितने भी 44 फाइल्स थी वो सारी इस वॉलेट के अंदर चली गई हैं। तो देखिए इस तरह जो हमने नाम दिया था उस नाम से ये एक फाइल बन चुकी है। जैसा सॉफ्टवेयर का आइकन था वैसा ही इसका आइकन बन गया है। अब आप देख सकते हैं कि हमारा जो ये डाटा है, अगर आप इसे डिलीट भी कर देते हैं, जो ये 44 फाइल्स जो बाहर पड़ी है, मैंने देखिए इसको शिफ्ट के साथ डिलीट कर दिया है, यस कर दिया है। अब देखिए मेरे इसमें जो रिसाइकिल बिन है इसमें भी नहीं है। अब किस तरीके से मैं इसे निकालता हूँ आप देखिएगा। वॉलेट में डालना मैंने आपको बता दिया, वॉलेट में से किस तरीके से आप इसे निकाल सकते हैं। इसको एक्सट्रैक्ट करना है, उसको करने के लिए क्या करना है आपको, इसी ये जो आइकन है इस पर राइट क्लिक करने के बाद में आपको एक्सट्रैक्ट हियर कर देना है, या एक्सट्रैक्ट टू भी कर सकते हैं। एक्सट्रैक्ट टू करने का फ़ायदा ये है कि इसी नाम से एक फोल्डर बन जाएगा और उस फोल्डर के अंदर आएंगी, और एक्सट्रैक्ट हियर करेंगे तो उसका फ़ायदा ये होगा कि यहाँ पर जैसे पहले बिल्कुल ओपन फाइलें रखी हुई थी वैसे कि वैसे आ जाएगी। मैं फ़िलहाल के लिए इसे एक्सट्रैक्ट हियर कर रहा हूँ। यहाँ पर ये पासवर्ड मांग रहा है 123, मैंने इसमें पासवर्ड अप्लाई कर दिया है और ओके कर दिया है। देखिए 5 सेकंड भी नहीं लगी और मेरी जितनी भी फाइलें थी टोटल 44 फाइल्स यहाँ पर आ चुकी हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसमें एक मैजिक वाली बात भी है, वो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगी, उस पर ध्यान दीजिएगा। जितनी फाइलें जो थी 44 फाइल्स जो थी, अगर जब हमने आप इसकी प्रॉपर्टी चेक की तो देखिए इसमें इसका जो साइज़ था वो nine point ninety two point five M B था, अप्रोक्सीमेट 100 एम बी। बट जब हमने इसको एक वॉलेट में डाला तो उस वॉलेट का साइज़ रह गया मात्र 50.1 एम बी, यानी कि लगभग आधा साइज ही इसका रह गया। और जबकि जब हमने वापस हमारा डाटा इसमें से एक्सट्रैक्ट किया तो वापस वो 92.5 एम बी हो गया। यानी कि ये जितने भी फाइल्स जो होती है अगर आप इसे इसमें डालते हैं तो उसका फ़ायदा ये होता है कि ये सारी फाइलों को कंप्रेस करके अपने वॉलेट में सेव कर लेता है, और जब आप वापस इसे एक्सट्रैक्ट करते हैं तो वापस उन फाइलों को वो एनलार्ज करके ओरिजिनल साइज में आपके सामने प्रेजेंट करता है। उससे फ़ायदा ये होता है कि आपके कंप्यूटर में अगर आप इस तरीके से फाइलों को अगर वॉलेट में सेव रखते हैं तो आपके कंप्यूटर में जो कैपेसिटी होती है वो काफ़ी अच्छे तरीके से आप मेंटेन कर पाएंगे, आप जगह काफ़ी स्पेस जो है वो कवर कर पाएंगे। पहले जहां आपको 100 एम बी की ज़रूरत पड़ रही थी, अब वहां पर आप केवल 50 एम बी में अपना काम चला रहे हैं। तो दोस्तों मेरा वीडियो ये कैसा लगा आप प्लीज़ कमेंट करके मुझे इस वीडियो में ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं और भी कुछ अच्छा आपके लिए ला सकूं। और हाँ, जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।